इस्राइल ने नसर अल्ला को मारा तो युद्ध में इरान आया इरान ने इस्राइल को देल आया तो वार जोन में अमेरिका आया अमेरिका के युद्ध में आते ही क्या पुतिन ने खाड़ी में दी दस्तक आरपार का युद्ध है ये अब किसी के रूखे ना रूखेगा हर खेमे में अलान हो चुका है इस्राइल और इस्लामिक फाइटर की लडाई महा युद्ध में बदल गई है बीशन हमले शुरू हो चुके हैं हाइपरस्वानिक मिसाइल फट रही है जैसे लेबनान दहल रहा है वैसे ही इस्राइल में कोहरा मचा है हेरान के हमले के बाद इस युद्ध में अमेरिका ने भी दमदार एंट्री कर ली है तुर्की भी इसराइल के खलाफ मोर्चा खोल चुका है मतलब ये कि महा युद्ध में अब महा शक्तियों के हत्यारों की टक्कर शुरू होगी इसराइल को 181 फत्य मिसाइल हमले से दहलाने के बाद इरान ने जो अइलान किया है उसने पूरी दुनिया को खत्रे में डाल दिया है इरान के सुप्रीम लीडर अली खाम नहीं ने अमेरिका को सीधी चुनौती देते हुए खाड़ी मुलकों से फॉरन रफा दफा होने का फर्मान सुनाया है इसराइल पर हमले का जश्न जिस तरहां से इरान समर्तित लड़ा के मना रहे हैं उच से सुपर पावर अमेरिका बुखलाया हुआ है एरान ने इसराइल पर मिसाल स्ट्राइक को सिर्फ ट्रेलर कहकर आगे की तबाही से अलर्ट भी कर दिया है शर्रशुन रज इन मन्तिके कम बकुनन बेदून शक इन दर्गीरी हा इन जंग हा इन बर्खुर्दा बे कली अज़ बेन खाहत रहे वे किसवराई मन्तिके मीतोनन खुदशुन रएदारे कौनन मन्तिके शुन रएदारे कौनन तेहरान के सीक्रेट लोकेशन से खामने के मैसेज आने भर की देर थी कि कैई मुलकों में हाई लेवल मीटिंग शुरू हो गई प्रेजिडेंट जो बाइडन ने वाइट हाउस के रूजवेल्ट रूम से हाई लेवल मीटिंग बुला कर इस्राइल को फुल सपोर्ट का ऐलान किया है प्रेजिडेंट बाइडन ने इस्राइल पर हुए हमले की कीमत तहरान से वसूनले की धमकी देने के साथ खाड़ी के सभी यूएस बेस पर हाई अलर्ट कर दिया है इस्राइल के साथ मिलकर अमेरिका खाड़ी में नए वार प्लान पर जल्द आक्शन ले सकता है अमेरिका के ओपन एलान के बाद भी इरान में जश्क का दौर जारी है इरान की सड़कों पर बैनर पोस्टर में युद्ध के लिए रेडी होने की धमकी दी जा रही है मायने ये कि अब इरान अपने सभी हिसाब चुकाने के मूड में है लेकिन सूपर पावर से इरान कितने दिन युद्ध कर पाएगा अमेरिका के हत्यारू की काट इरान कहां से लाएगा क्या इरान अरब देशों के दम से अमेरिका इसराइल से युद्ध जीतने का भ्रम तो नहीं पाल रहा इरान के दुस्साहस की असल डीटेल जानने से पहले अरब वर्ड से आया ये मेसिज भी सुन लीजिये मेसिज है साओधी अरब का, मेसिज है इरान के लिए जिसमें साफ कहा गया है कि साओधी अरब खाड़ी में वार टेंशन को बढ़ने नहीं देना चाहता देजिगनेटेद टुकामेंट अनुश्ट अगरेवर लुकिंग अग्लोबल एकोनमी अज़ों लुकिंग अट आवर रीजिन वी इस क्लीर इस अपरेटिग अट लॉस जिस तरह से युद में सूपर पावर अमारिका ने इसराइल का समर्थन किया है उससे ये तुरकी भी घबराया हुआ है क्योंकि तुरकी को डर है कि इसराइल का अगला टार्गेट वो बन सकता है सौधी अरब से साफ कर दिया है कि वो किसी भी कीमत पर अरब की खाड़ी में वार की टेंशन को और नहीं बढ़ाना च्वाता सौधी अरब का मैसेज इरान के लिए अलारम है जबकि ताकतवर तुरकी भी अमेरिका के वार जोन में आने से दहल गया है तुरकी के प्रेजिडेंट अरद्वान को डर सता रहा है कि इरान के बाद उनका ही नमबर है तुरकी की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अरद्वान ने अंकारा में अपने भाषण में ये डर बया किया अरद्वान ने नेतन याहू को डारेक धमकी देकर तुरकी को टार्गेट बनाने से पहले सौ बार सोचने के लिए कहा है इसराइली दूर दूर्दूर्माली इस्लम दून्यास आइनी शेकिल्दे वतन सावनमसंदे मुतलका लुबनान हलकी वे हुकूमतिन यनन दूर्माली बिस तुरकीये वे तुर्क मिल्यति अलरक बूजर गुनलेंदे तुर्की डरा हुआ है सौधी अरब शान्ती का पैगाम दे रहा है फिर एरान युद्द की ललकार किसके दम से भर रहा है वार जोन में तहल का मचाने की शुरुआत इसराइल कैसे करता है ये बेरूद की बरबादी बताती है इरान की विसाइल स्ट्राइक का जवाब इसराइल भ्यानक पलटवार करेगा इसमें किसी को शक नहीं तो क्या इरान रूस और चीन के बैकप से अमेरिका से भुडने जा रहा है इरान ने आपरेशन प्रू प्रॉमिस टू का जोकिम किसके कहने पर मोल लिया है पश्चिमी मीडिया रिपोर्ट्स में इसको लेकर जो दावा किया जा रहा है वो बेहट दराबना है प्रूस ने पश्चिमेशिया के युद्व संकट का ठीकरा अमेरिका पर पोड़ दिया है प्रेजिडेंट पुतिन ने बाइडन को जम कर कोसा है प्रूस के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मारिया जखरोवा ने ट्रेलिक्राम पोस्ट में दावा किया पश्चिमेशिया में बाइडन पूरी तरहा विफल रहे है पूनी संगर्ष बढ़ता जा रहा है ये वाइट हाउस के समच से बाहर है अमेरिका सिर्फ बयान से संकाटों को हलक करने में लगा है जो उसके बसका नहीं इसराइल के हमले के बाद लिबनान को राहत पैकेज भेज कर रूस ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है खाड़ युद में फिलहाल रूस इरान खेमे में है चीन पहले ही इरान को सेटेलाइट डील करके मदद पहुचा रहा है लेकिन वार्जोन में ये दोनों देश इरान के साथ उतरेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है खासकर चीन उधर अमेरिका तैकर चुका है कि अब की बार इरान का पक्का इलाज करेगा इरान को गुटनों पर लाने में अमेरिका और इसराइल को ज्यादा जोर भी नहीं लगाना पड़ेगा अमेरिका इसराइल को हर तरहां से मदद पहुचाता है हमास पर बरस रहे मिसाइल हों इस बुल्ला के एड़े पर फट रहे रॉकेट हों या फिर हूती विद्रोईयों को दहला रहे जंगी जेट ये सबी हतियार मेड इन अमेरिका है इसराइल सूपर पावर के दम पर सभी दुश्मनों से अकेले लड़ रहा है ऐसे में इरान ने अगर इसराइल में घुश कर हमले की हिमाकत दिखाई तो अमेरिका को इरान को सबक सिखाने में वक्त नहीं लगेगा अमेरिका के सौ सैनने अट डे खाड़ी के देशों में है जहां करीब 40,000 जवान तैनाथ है बहरीन में मौझूद इसा एर बेस को अमेरिकी वायू सेना संचालित करती है बहरीन में अमेरिका का बड़ा मिलिटरी बेस भी मौझूद है बहरीन में नेवल फोसिस सेंट्रल कमांड और अमेरिकी नौसेना के पांचवे बेड़े का मुख्याले भी है इसके अलावा भी अमेरिका के वेड, उमान, इराक, जोर्डन, फिलिपीन्स, कतर, सौधी अरब, सेशल्स, सीरिया, थाइलेंड और सैयुक तरब अमिरात में सेंट्रल मौझूद है अमेरिका के जंगी बेड़े चलते फिरते परमाणू बोदाम है यूएस नीवी के एरक्राफ्ट कैरियर ऐसे न्यूकलियर हतियारों से लेस रहते हैं जो किसी भी देश को पल भर में परमाणू धमाके का एसास करा सकते हैं अमेरिका के आट्मी हमले का जवाब देने की ताकत फिलहाल इरान के पास नहीं है चीन जैसे मौका परस दोस्ट से एरान को एट्मी हतियार हासिल करने के एसरत कभी पूरी नहीं हो सकती बचे पुतिन तो वो इस यूद के गेम चेंजर सावित हो सकते हैं जिने दुनिया मोस्ट पाउफुल लीडर कहती है यूक्रेन की तवाही पुतिन के प्रचंड क्रोध का जिन्दा समूत है पुतिन का एरान के साथ यूद में आने से एट्मी पावर का भी पढ़ला एरान के हक में चला जाएगा लेकिन ये यूद तब पूरी दुनिया पर भारी पढ़ेगा वज़े है एट्मी धमाके अमेरिका के आटम पम का धमाका इस धर्ती ने एक बार जहला है परमानू उत्रासिती से बचने का कोई भी रास्ता इंसानों के पास फिलहाल तो नहीं है इरान को जवाब देने से पहले ही इसराइल को ग्राउंट ऑपरेशन में बहुत बड़ा जटका लगा है इस बुल्ला के खिलाफ क्या इसराइल ये युद जीतेगा या फिर हारेगा इन सवालों ने नेतनियाहूं को तब परिशान कर दिया और इस वक्त इसराइल के एक साथ सैनिक एक लाख सैनिक जो है लेबनान बौर्डर पकड़े हैं और पहले ही हमले में हेजबुल्ला ने बड़ा जटका दे दिया है इतनी मिसाइल एक साथ गिरेंगी तो क्या होगा इरान के एक हमले ने एक अक्तूबर को पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है इतनी मिसाइल से एक साथ बचाएगा कौन इतने बड़े हमले के बाद इसराइल के सामने सबसे बड़ा सवाल ये मिसाइल नहीं, बलकि नेतन्याहू के सामने इससे भी बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका है दक्षिन लिबनान में शुरू हुआ इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के साथ ही फस चुका है हिस्बुल्ला ने बॉर्डर पार करने वाली इसराइल की कमांडो यूनिट पर बड़ा हमला किया और उसको खदेड दिया मीडिया में ऐसा दावा किया जा रहा है कि इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन पहले दिन फेल हो गया है इसमें कोई शक नहीं कि लिबनान इसराइल बॉर्डर पर बड़ी ललाई शुरू हो चुकी है हिस्बुल्ला को जड़ से खत्म करने वाला उपरेशन इसराइल ने लाँच किया इसका वीडियो भी भेजा लेकिन जब इरान एक अक्तूबर को इसराइल के मिलिटरी बेस पर विजाइल दाग रहा था तब लिबनान इसराइल बॉर्डर पर एक बहुत ही खतरनाक उपरेशन जारी था इस बुल्ला का दावा है कि उसने इसराइली कमांडो को ओदेशा और कफार किला के इलाके में बड़ी टक कर दी है उसके कई कमांडो मारे गए हैं, कई घायल हुए हैं, पॉइंट ब्लांक रेंज से भी हमले का दावा किया गया है एक तरफ नेतन याहू का लेबनान के खलाब ग्राउंड ऑपरेशन है तो दूसरी तरफ इरान की तरफ से इसराइल पर मिसाइल अटैक इसराइल इस वक्त बहुत ज्यादा प्रेशर में है, इसराइल को तहरान को भी जवाब देना है और लेबनान में भी ऑपरेशन करना है नेतन याहू इस वक्त कैई मोर्चों पर घिर चुके हैं, इस खबर से बाइडन बहुत ज्यादा बेचैन है और आगे इस यूद का अंजाम क्या होगा इसे लेकर मोस्कों में बैठे वलादमीर पुतिन भी टेंशन में हैं, इस वक्त दुनिया में चार पावर सेंटर तयार हो चुके हैं, जो इस यूद का फैसला करेंगे वाशिंटन डी सी में वाइट हाउस, क्या अमेरिका इसराइल की मदद के लिए डारेक्ट इस यूद में कूदेगा, इसराइल की राजधानी तेलवीव में क्या फैसला होने वाला है तीसरा शहर इरान की राजधानी तेहरान, जहां सुप्रीम लीडर अली खामनेई का वार रूम बड़े फैसले ले सकता है और चौता शहर है रूस की कैपिटल मॉस्को, जहां से अब सिर्फ यूकरेन नहीं बलकि इरान इसराइल के मोर्चे को भी मेसिज पहुचाया जा सकता है इस वक्त पूरा पश्चिमेशिया महायुद के जलते हुए तवे पर बैठा हुआ है नीचे आख सुलग रही है बं मिसाइलों और ड्रोन के हमलों से इस बार ऐसी तबाही की गारंटी दी जा रही है कि तलवीव से लेकर तहरान तक देह्शत पहली हुई है एरान के हमले के बाद अफगेन इसराइल के पाले में और नेतन याहू लगातार मीटिंग करके पूछ रहे हैं कि इरान को कैसे जवाब दिया जाए इस बुल्ला को कैसे खत्म किया जाए इनल कासो दे लीवा नो इंसिस्टीमोस एंके ला इंवाश्यों तर्रेस्ट्रे डेवे देटेनर से या के हैन यगादो इन्फोर्माश्योंज्च तर्माश्योंशत्र topics इस्ता माट यह जांजा koranच। ऑप Libanian इस्पांश ठाफ्या इनल और डेवाश्योंश थी सिएट रो एनल पन अगर अमेरिका इस युद्ध में कूदेंगे तो क्या होगा ये बड़ा सवाल है और क्या यही से तीसरे विश्य युद्ध की शिर्वात होगी ये कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है और इस वक्त दुनिया अलग खेमों में बटी हुई है और अलग-अलग मोर्चे पर युद्ध भी लड़े जा रही है इस वक्त ऀरान और इसरायल दो कैमपों में बटे हुए है इसे महाशक्तिों की टककर कहा जा सकता है एक तरफ अमेरिका है तो दूसरी तरफ रूस है और यही दुनिया का सबसे बड़ा खौफ भी है क्योंकि अमेरिका इसरायल के साथ है और रूस इरान के साथ ये चारों ताकत ऐसी हैं कि इनकी टक कर वर्ल्ड वॉर की वज़े बन सकती है अमेरिका ने इसराइल को गोले बारूर की सप्लाई पिछले कुछ महीनों में तेज किये बंगर बस्टर से लेकर हर तरहां का बम इसराइल को सप्लाई किया गया है लेकिन एक अक्तूबर की रात को इरान के मिसाइल अटाक ने साबित कर दिया कि इसराइल चाहे जिसकी मदद ले, जिससे हत्यार ले, कोई भी उसकी ढाल बने इरान नसरल्ला से लेकर हानिया सब का बदला, अकेले अपने दम पड़ ले सकता है अब सब कुछ नेतन याहू के वार रूम पर निर्भर करता है, वो क्या फैसले लेंगे क्या इसराइल कुछ बड़ा करने की सोच रहा है, तोकि इसराइल के सामने चुनौती सिर्फ इरान नहीं, बलकि चार मैदान है जहां युद आक्टिव मोड में चल रहा है पहला फ्रंट गजा है, जहां इसराइल हमास से लड़ रहा है दूसरा फ्रंट लेबनान है, जहां इसराइल हिजबुल्ला से लड़ रहा है तीसरा फ्रंट यमन है, जहां इसराइल हूती के एड़ों पर बंबारी कर चुका है अब चौता फरंट इराक बन सकता है क्योंकि इराक में इरान के समर्तनवाला मिलिशिया गुड हशदल शाबी भी आक्टिव हो गया है जब इरान के मिसाइल इसराइल पर गिर रही थी तब यमन में भी होती अपनी कुद्स फाइब मिसाइल इसराइल पर फायर कर रहे थे उलिपन इसराइल इसराइल मोर्चे बढ़ने से इसराइल के ग्राउंड ओपरेशन की काम्याबी पर सवाल उठने लगे हैं एक अक्तूबर की रात इरान के मिसाइल अटैक ने इसराइल के ग्राउंड ओपरेशन को मुश्किल में डाल दिया है अमेरिका को भी खत्रा है कि इसराइल का हाल फिर वर्ष 2000 और 2006 जैसा ना हो अमेरिका पहले भी कह चुका है कि वो नहीं चाहता कि गाजा के अलावा इसराइल किसी दूसरे फ्रेंट पर लड़ने के लिए मजबूर हो जाए तो इसराइल के लिए मजबूर कर दिया था यही वजाए कि इसराइल अमेरिका से इस बार भी पूरा बैकप चाहता है नेतनियाहू लिबनान में घुसकर हिजबूला को कोने कोने से खत्म करना चाहते हैं इसे आप नेतनियाहू का ऑपरेशन ओल आउट भी कह सकते हैं लेकिन इससे पहले ही इरान ने कर दी इसराइल पर सर्जिकल मिसाइल स्ट्राइक सवाल ये भी है कि क्या इसराइल हिजबूला के खिलाफ युद को इतनी आसानी से जीच सकता है जबकि इससे पहले वो दो बार फेल हो चुका है इसराइल के मिसाइल की मदद के लिए अमेरिका काफी दबाओ में है वो इसराइल के आसपास अड़ो पर फॉज और फाइटर जेट की तैनाती बढ़ा रहा है इस वक्त पूरे पश्चिम एशिया में अमेरिका के 40,000 सैनिक पहले से ही तैनात है इराग से लेकर सौधी अरब और कतर से लेकर कुवेट तक अमेरिका के कई सैन नेटे हैं जहाँ पर उसके सैक्लो फाइटर जेट भी तैनात है लेकिन हिस्बुल्ला और इसराइल की लड़ाई बॉर्डर पर हो रही है और वहाँ इसराइल को काम्याबी के लिए कुछ नया सोचना होगा क्योंकि अब हमला चारों तरफ से हो रहा है और इसराइल के पास अमेरिका की गारेंटी सबसे वड़ी ताकत बची है